ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है देखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है देखेंगे। कहता है कि एक पिंड ग्यारह मीटर प्रति सेकेंड के वेग, ए प्रारंभिक वेग यानी प्रारंभिक वेग दिया हुआ है, से पृथ्वी तल से ऊपर की ओर फेंका जाता है, वह अधिक से अधिक ऊंचाई तक पहुंचेगा। जी बराबर आपका दिया है दस मीटर प्रति सेकेंड। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप लोग पता होगा कि जब पृथ्वी यानी ऊपर की तरफ जब फेंका जाता है तो उस टाइम फार्मूला आपका होता है वी स्क्वायर बराबर U square plus two G क्या एच होगा। ठीक है, यहाँ पर हाइट का काम करेगा, दूरी की जो भी ऊंचाई होगी, ठीक है, जो भी ऊंचाई होगी वो एच होगी, और जो पृथ्वी है, पृथ्वी का त्वरण अब क्या होगा, जी, वहां पे क्या काम करेगा, जी। तो यहाँ से कह रहा है कि जो जी है, जी बराबर दस मीटर प्रति सेकेंड, आपका सब कुछ दे दिया गया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं भाई। दस मीटर प्रति सेकेंड प्रारंभिक वेग, तो यू बराबर है दस मीटर प्रति सेकेंड है कि नहीं है। इसके बाद कह रहे ऊपर की ओर तो फेंका जा रहा है, तो जब ऊपर की ओर पिंड को फेंकते हैं तो ये आप लोग याद जो है कि ध्यान में रखे होंगे, जब भी पिंड ऊपर की तरफ जाता है तो धीरे धीरे उसका वेग क्या होने लगता है, कम होने लगता है। यानी प्रारंभ में तो उसका वेग जो है कि तेजी से चल जाता है, यानी कि उसका वेग तेजी जो है कि तेज गति होता है, और धीरे धीरे उसका वेग क्या होता है, जीरो होने लगता है। तो एक स्थिति ऐसी आती है कि कुछ ऊंचाई ऊंचाई तक जाता है और वहां पे जो है कि उसका वेग अंतिम वेग जीरो हो जाता है। उसके बाद जो है धीरे धीरे क्या होने लगता है, नीचे आने लगता है। तो अंतिम वेग आपका कितना होगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और जी बराबर दिया है कि 10 मीटर प्रति क्या सेकेंड स्क्वायर। अब ये कह रहा है कि ये बताइए अधिक से अधिक जो है कितनी ऊंचाई तक पिंड जा सकता है। ठीक है, यही पूछ रहा है ना, यानी कि अधिक से अधिक ऊंचाई तक पहुंचेगा पिंड जो है कि अधिक से अधिक कितनी ऊंचाई तक पहुंचेगा। चलिए सोल्यूशन हम लोग करके देख लेते हैं बिल्कुल। तो यहाँ से हम लोग मान पुट करेंगे, देखेंगे ध्यान से आप लोग देखिएगा कि जब भी पिंड जो है ऊपर से नीचे की तरफ जाता है तो उसका त्वरण जो होता है क्या होने लगता है, कम होने लगता है, यानी कि माइनस की तरफ जाने लगता है। तो उस समय यह बनेगा क्या, देखिए v का मान जीरो रखेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, जीरो स्क्वायर हो जाएगा। U का मान आप कितना दस रखेंगे और इसका क्या स्क्वायर। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर प्लस है तो प्लस कब होगा, जब नीचे से जब पिंड जो है कि ऊपर से जब पिंड यदि नीचे गिराया जाता है तब आपका प्लस में होता है, और यदि पिंड को ऊपर से नीचे से जो है कि ऊपर की तरफ फेंका जाता है तो उस, उस समय जो है गुरुत्वीय त्वरण जो होता है घटने लगता है। इसका मतलब यहाँ पर क्या लगता है, माइनस। आप लोग इसको याद रखेंगे, आप लोग समझ रहे होंगे कि सिर्फ ये जो है प्लस ही पर लगेगा, नहीं, जब आपका गुरुत्वीय त्वरण घटने लगता है तो वहाँ पर क्या लगेगा, माइनस लगेगा। आप लोग इसे याद रखेंगे। ठीक है, फार्मूला में भी हम लोग सब कुछ पढ़े थे ना। चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे गुरुत्वीय त्वरण कितने का है, दस, और गुणे हाइट कितनी है, ठीक है। अब ये स्क्वायर है तो इसको छोड़ दीजिए, जीरो है, दस दहा में सौ होगा और सौ को इधर कर दीजिए तो माइनस कितना हो जाएगा, सौ।
तो ये आपका हो जाएगा माइनस सौ बराबर हो जाएगा माइनस दस दूनी के बीस एच, ठीक है। अब देखिए माइनस से माइनस क्या होगा, कट जाएगा, एगो जीरो से एगो जीरो कट गया, दो पाँचे दस, यानी कि पाँच मीटर, यानी कि अधिक से अधिक जो है इसकी हाइट, यानी कि जो पिंड है कितने मीटर तक जा सकता है, पाँच मीटर तक जा सकता है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, पाँच मीटर। क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि बारह की तरफ, क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर बारह है जो कि आपका अंतिम क्वेश्चन है, और ये यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है देखेंगे। कहता है कि दो स्टेशन के बीच, आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तभी समझ में आएगा क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन है। दो स्टेशनों के बीच एक गाड़ी की गति पहले समान रूप से बढ़ती है। देखिएगा पहली बार समान रूप से बढ़ रही है, इसको आप लोग याद रखें, पहली बार वाला, पहली पहली बार वाली बात को इसको याद रखेंगे। पहली बार समान रूप से बढ़ती है, तदुपरांत वह स्थिर गति से चलती है एवं अंतिम चरण में समान रूप से घटती है। यदि तीनों स्थितियों के लिए लिए गए समय क्रमशः एक संबंध छह संबंध एक के अनुपात में हो तो अधिकतम गति बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो तो संपूर्ण यात्रा की औसत गति किलोमीटर प्रति घंटा में है। देखिए ये कह रहा है कि पहली बार तो समान रूप से बढ़ रही है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर जब आती है तो इसके बाद यहाँ से जितनी दूरी तय करती है उसके बाद समान रूप से क्या होती है, घटने लगती है। तो इसके द्वारा चली गई दूरी और इसके द्वारा चली गई दूरी, दोनों दूरी आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी, क्योंकि यहाँ पर समान रूप से बढ़ रही है और यहाँ पर जो है कि समान, यहाँ से यहाँ तक की दूरी जब चल रही है तो समान रूप से क्या हो रही है, घट रही है। यानी कि यहाँ से यहाँ तक जितना दूरी तय करेगा, यहाँ से यहाँ तक जितना दूरी तय करेगा, दोनों की दूरी आपस में क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है। क्योंकि समान रूप से जब बढ़ेगी और समान रूप से क्या घटेगी तो दोनों की दूरी क्या होगी, समान होगी, ठीक है ना। अब देखिए इस बात को आप लोग याद रखेंगे, हम लोग समीकरण होता है एस बराबर यू टी प्लस एक बटा में दो ए टी क्या स्क्वायर, यह आपका क्या है समीकरण है। अब देखिए मान लेते हैं ए से बी तक गाड़ी गई और एस वन दूरी तय की और एस वन दूरी में जो है कि टी समय ले रही है, ठीक है, आपका अनुपात दिया है ना, ठीक है। अब देखिए बी से सी तक चला है, अब बी से सी तक चला है तो एस एस टू दूरी तय की है, तो उस समय आपका जो है कि अनुपात छः है और समय है तो आपका छः टी से जो है कि छः में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, छः टी हो गया समय। अब देखिए सी से डी तक आया है तो समान अनुपात है, यानी कि यहाँ पर जितना समय ले रहा है वही समय यहाँ पर भी, तो इसी को हम लोग कहेंगे समान रूप से बढ़ेगी तो उसका समय और समान रूप से घटेगी उसका समय, समय भी उनका क्या होगा, बराबर होगा, दूरी भी क्या बराबर, ठीक है। लेकिन सिर्फ आपका ये चेंजिंग होगा क्योंकि यहाँ पर जो है गाड़ी का स्पीड तेज होगी, उसके बाद जो है कि समान रूप से क्या हो रही है, घट रही है। क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर अब एस वन पहली दूरी देखते हैं भाई, एस वन बराबर, तो यहाँ पर तो मान यहाँ पर जब प्रारंभ से चलेगी तब तो वहां पर प्रारंभिक वेग जीरो होगा कि नहीं होगा, प्रारंभिक वेग क्या होगा, जीरो होगा ना। तो यहाँ पर देखिए अब यू का मान यहाँ पर जीरो रख देंगे तो टी हो जाएगा, अब प्लस एक बटा में दो ए टी तो स्क्वायर वही रह जाएगा। अब ये जीरो हो जाएगा यानी एक बटा में दो ए टी स्क्वायर, यानी पहली दूरी जो हो जाए है आपकी टोटल हो जाएगी एक बटा में दो ए टी स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखें अब एस वन दूरी जब तय की है उसके बाद अधिकतम दूरी तय करेगी कि नहीं करेगी, यहाँ से समान रूप से तो चली है ना, अब यहाँ पर जो है समय ज्यादा ली है तो ये सिक्सटी हो गया है ना, तो समय जब ज्यादा लेगी तो समय ज्यादा लेगी तो दूरी तय करेगी ज्यादा कि नहीं करेगी, तय करेगी ना जो दूरी ज्यादा। तो उस समय देखिए चाल उसकी कितनी थी, बता रहा है कि चाल थी बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो उस समय चाल कितनी थी, बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम जानते हैं कि v बराबर होता है ए गुणे क्या, टी, यानी कि ए आपका त्वरण है और टी क्या है, समय है। ठीक है, तो v बराबर ए गुणे टी और चाल कितनी है, बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, अब देखिए अब S2 का यदि दूरी निकालते हैं, यानी कि ये दूरी यहां से यहां तक की निकालते हैं दूरी, दूरी बराबर हो जाएगा वेग गुणे क्या, समय, वेग गुणे कितना, समय। तो वेग कितने का है, वेग आपका 80 है कि नहीं है, 80 भी रख सकते हैं यहाँ पर या 32 भी रख सकते हैं, तो 32 रख करके भी सोल्यूशन कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ 32 रखेंगे तो हर एक जगह में जो है कि 80 का मान रखेंगे तो आपको प्रोसेस थोड़ा बढ़ जाएगा। यहाँ से हम लोग सिर्फ 80 यदि रखते हैं तो आसानी से कॉमन लेकर कट जाएगा, उसके बाद हम लोग मान रख सकते हैं। यहाँ पर नहीं तो आप बत्तीस भी रख सकते करके सोल्यूशन कर सकते हैं। तो हम वेग जो रखें 80 रख दिए हैं ताकि आपका जो है कि कॉमन लेने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ से मल्टीप्लाई, यानी समय कितना है भाई, सिक्सटी है ना, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, छः से ए में गुणा छः ए हो जाएगा, टी से टी में टी स्क्वायर, ये दूसरा है ना, दूसरे की दूरी। अब तीसरा जो समान रूप से घट रही है तब तो पहले की और तीसरे की दूरी आपस में क्या होगी, बराबर होगी। फिर सोल्यूशन करेंगे तो वही मिलेगा। ठीक है, यू का मान रख करके सोल्यूशन करेंगे तो वही आएगा कि नहीं, तो दोनों दूरी समान होगी। तो जब समान रूप से बढ़ेगी और समान रूप से घटेगी तो दूरी क्या होगी, तय करेगी बराबर ना। अब चलिए औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा में कुल लिया गया समय, एस वन एस टू और क्या एस थ्री, कुल दूरी को जोड़ दिए बटा में लिया गया समय। तो पहली दूरी इतनी है, दूसरी दूरी आपको कितना है, छह ए टी स्क्वायर तय की है कि नहीं की है, ठीक है ना। अब देखिए अभी एक बात याद रखेंगे, आप लोग सोच रहे होंगे कि इसी फार्मूले से क्या एस थ्री एस टू को नहीं निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते क्योंकि वहां पर जो चाल है आपकी बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो गई है। ठीक है, तो हम लोग आसानी से इससे निकाल लेंगे, यहीं पे हम लोग रख करके निकाल लेंगे। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर उसके बाद जो है घटने लग रही है ना, एक बटा में दो एस टू का मान रखा गया है, एस थ्री का मान, इसके बाद टोटल ये समय आपका जोड़ दिया गया है। क्लियर है। अब देखिए आठ बटा में टी कॉमन हो गया इसमें से, और सभी में से ए टी स्क्वायर भी कॉमन ले लिए, तो कॉमन जब इसमें सभी में से ए टी स्क्वायर निकल गया तो आपको बच गया एक बटा में दो, आप प्लस छः बट गया, बच गया, और इसका हर एक मान लिए हैं, आप प्लस या एक हो गया एक बटा में दो।
टी स्क्वायर से टी कट गया, एक टी कट जाएगा तो आपका कितना बच गया, ए टी बचेगा कि नहीं बचेगा। देखिए ये इसमें दो टी है, एक टी कट जाएगा तो एक टी बचेगा, यानी ए टी बचेगा, और ए टी का मान यहीं पर पुट कर दीजिए। अब कितना हो गया, बत्तीस यहाँ पर रख दिए हैं, एक बट्टा में तो ये हो गया वही, यहाँ से एलसीएम ले लिए तो आपका इतना हो गया, आठ से कटा दिए तो आठ चौको बत्तीस, इसके बाद चार गुणे बारह तेरह चौदह, चौदह बटा में कितना दो हो गया, और दो से चार कटा दिए हैं दो, आज चौदह दूनी के अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा। तो वही आपसे पूछ रहा था कि जो है संपूर्ण यात्रा की औसत गति जो है, औसत गति, औसत जो है गति कितनी है किलोमीटर प्रति घंटा में बताना था, तो आपका हो गया अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा। तो जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर जो है कि सी आपका करेक्ट है। क्लियर फ्रेंड्स, प्रत्येक दिन का वीडियो जो है कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तेरह हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह आपका जो है क्या है। चलिए, कहता है कि एक हवाई जहाज पचहत्तर मीटर प्रति सेकेंड की गति से सीधी रेखा में चलते हुए छः सेकेंड तक रॉकेट छोड़ता है। इस समय के अंत तक हवाई जहाज की गति बढ़कर 120 मीटर प्रति सेकंड हो जाती है। तो जहाज द्वारा 10 सेकंड में तय की गई दूरी है, यानी कर एक जहाज द्वारा जो है 10 सेकंड में तय की गई कुल दूरी कितनी है। ठीक है, चलिए देखिए प्रारंभिक वेग दिया है 75 मीटर प्रति सेकंड, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, ठीक है, प्रारंभिक वेग जो है 75 मीटर प्रति सेकंड है, और कह रहा है कि जो समय है टाइम यदि 6 सेकंड का लेता है तो दूसरी यानी कि अंतिम जो वेग हो जाता है 120 मीटर प्रति क्या सेकंड। तो कह रहा है कि ये बताइए कि अगले जो है कि 10 सेकंड में, ठीक है, अगले नहीं, कह रहा है कि जब वह जहाज द्वारा प्रथम 10 सेकंड, ये क्या है प्रथम, ठीक है, प्रथम टी टाइम ले रहा है कितना 10 सेकेंड में तय की गई जो दूरी है कितनी है, प्रथम 10 सेकेंड में जो है कि तय की गई दूरी कितनी आपकी है, आपको जो है कि वही फाइंड करना है। ठीक है, चलिए तो हम लोग जानते हैं कि यदि टीवे सेकेंड में चली गई दूरी जो होता है एस टी बराबर होता है यू टी प्लस एक बटा में दो ए टी स्क्वायर, आपका ये होता है ना। लेकिन यदि दूरी हम लोग को फाइंड करना है तो दूरी फाइंड करने के लिए हम लोग को त्वरण चाहिए, समय चाहिए, लेकिन हम लोग को त्वरण मालूम नहीं है तो हम लोग त्वरण निकालेंगे। ठीक है, तो ये पहला वेग, पहला जो है कि चाल है और ये क्या है अंतिम चाल। देखते हैं कि वेग जो है, सॉरी त्वरण जो है, वेग नहीं आपका ये त्वरण है ना, त्वरण जो है कितने का हो रहा है, पहले हम लोग त्वरण फाइंड करेंगे। तो त्वरण बराबर क्या होता है फार्मूला, त्वरण ए बराबर होता है क्या, V two minus V one होता है, या we to जो है कि या we one हो जाएगा आपका और ये क्या हो जाएगा we to, ऐसे भी कर सकते हैं। तो V two minus V one यानी कि एक सौ बीस माइनस कितना पचहत्तर, लेकिन जब बदलाव हो रहा है तो कितने सेकेंडों में, छह सेकेंडों में ना। अब ये घटा देंगे तो पाँच, यानी कि यहाँ पर दस हो जाएगा, दस में से पाँच घटेगा तो पाँच होगा, और यहाँ पर ग्यारह हो जाएगा, एक बचेगा ना तो ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में से सात घटेगा तो कितना चार, अब बाटा में कितना छः। यदि हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकेंड क्या स्क्वायर, ठीक है, सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। यहाँ पर डिवाइड करके आप लोग देख लेंगे, बयालीस जो है कि पैंतालीस है, डिवाइड करेंगे छः से तो छः सात बयालीस होगा कि नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा तीन और ये जीरो उतर जाएगा, छः पाँच तीस, यानी पॉइंट कितना फाइव, यानी कि यह हो गया सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकेंड। त्वरण आपका पता हो गया। जब त्वरण पता हो गया तो आसानी से हम लोग दूरी निकाल सकते हैं। अब देखिए छह सेकेंड में देखते हैं दूरी कितना तय करता है। जब टाइम कितना होता है छह सेकेंड लेता है तो तय की गई दूरी कितनी है देखिएगा, तो एस टी बराबर हो जाएगा आपका तय की गई दूरी छह सेकेंड में, यानी छवें सेकेंड में तय की गई दूरी आपका यू टी होता है। तो यू टी, यू प्रारंभिक वेग कितना है पचहत्तर है, गुणे समय कितना है छः, प्लस एक बटा में क्या दो गुणे ए त्वरण कितने का है सात दशमलव पाँच गुणे टी का स्क्वायर, समय का स्क्वायर छः छः के छत्तीस होगा कि नहीं होगा, या स्क्वायर से लिख सकते हैं, हाँ चलिए छत्तीस ही कर दीजिए। और यहाँ से हम लोग कटा देंगे तो यह हो जाएगा तीन छक अठारह होगा कि नहीं होगा। अब देखिए इसका मल्टीप्लाई करेंगे और इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे और ऐड करेंगे तो आपका टोटल मान हो जाएगा कितना पाँच सौ पचासी मीटर। कितना हो जाएगा पाँच सौ पचासी मीटर, यानी कि एस टी है। या मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, ठीक है। यदि मल्टीप्लाई हम करते हैं तो ज़्यादा आपका समय लगेगा, तो यहाँ से हो जाएगा पाँच सौ पचासी जो है कि सेंट पाँच सौ पचासी मीटर, ठीक है। पाँच सौ कितना हो गया पचासी मीटर। ये आपका कितना है छः सेकेंड में इतना दूरी तय किया, लेकिन कह रहे हैं कि प्रथम दस सेकेंड में ना आपसे पूछ रहा है कि द्वारा प्रथम दस सेकेंड में तय की गई दूरी, तो छः सेकेंड का तो हम लोग निकाल लिए, छः सेकेंड में इतना दूरी तय कर रहा है, लेकिन प्रथम दस सेकेंड का कर रहा है, छः सेकेंड का फाइन कर दिया गया तो बच गया कितना चार सेकेंड बचा। तो अब देखिए चार सेकेंड में, चार सेकेंड में तय की गई दूरी, तो जो है कि अब चार सेकंड में तय की गई दूरी देखिए, तो आपका समय यदि हम लोग एस टू हम लोग ले सकते हैं। देखिए टोटल अंतिम दूरी कितनी है, अंतिम चाल कितना है 120 मीटर प्रति सेकेंड है, और गुणे समय कितने का है चार, तो इसका मल्टीप्लाई कर देंगे चार शून्य शून्य और चार दूनी के आठ हो जाएगा, चार रकम कितना चार, यानी कि चार सौ कितना अस्सी मीटर हुआ। अब टोटल दस सेकेंड का कह रहा है ना, तो अब टी बराबर यदि दस सेकेंड का हम लोग निकालते हैं तो दस सेकेंड में चली गई दूरी, यानी कि कुल आपका दूरी हो जाएगा, कुल दूरी आपकी हो जाएगी देखिए छः सेकेंड, छः चार दस हो गया ना, दस सेकेंड हो गया। देखिए छः सेकेंड में आपका है पाँच सौ, यहाँ पर लिख लेते हैं पाँच सौ पचासी आप प्लस छः सेकेंड का हो गया, और चार सेकेंड अब ये है तो चार सौ कितना अस्सी बराबर हो जाएगा, यह हो जाएगा पाँच जीरो पाँच हो जाएगा आठ और सोलह को छः हासिल है, पाँच चार नौ और कितना दस, यानी कि एक हज़ार पैंसठ मीटर, यानी कि दस सेकेंड, यानी कि प्रथम दस सेकेंड में चली गई जो दूरी है आपका हो जाएगा एक हज़ार पैंसठ मीटर, ठीक है। तो जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर आपका सी आपका करेक्ट है, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह कि प्रश्न नंबर चौदह का जो है कि सोल्यूशन कैसे किया जाएगा। तो प्रश्न नंबर चौदह है, देखेंगे आप लोग, कोई बालक मेरठ में 20 मीटर ऊंचाई तक गेंद फेंक सकता है जहां गुरुत्वीय त्वरण नौ दशमलव आठ मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है। कानपुर में गुरुत्वीय त्वरण जो है नौ दशमलव आठ एक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हो तो वहां गेंद फेंका जा सकेगा, यानी कि कितनी ऊंचाई तक जो है कि कानपुर में गेंद की ऊंचाई कितनी हो सकती है, जो कि आपका ऑप्शन भी दिया गया है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर देखेंगे, कह रहे कि मेरठ, मेरठ में जो है यानी कि मेरठ को हम लोग मानेंगे कि एच वन जो है ऊंचाई मेरठ में आपकी 20 मीटर तक है, ठीक है। यानी कि मेरठ में जो है कि गेंद को 20 मीटर तक फेंका जा रहा है, जहां पर गुरुत्वीय त्वरण यानी कि जीवन का जो मान है नौ दशमलव कितना है आठ मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अब वही कह रहा है यहाँ पर जो है ये आपका मेरठ का है, कहाँ का, मेरठ का। अब यहाँ से कह रहा है कानपुर, ये कानपुर का जो भी यहाँ से कह रहा है कि यदि कानपुर का जो गुरुत्वीय त्वरण है यानी कि जी टू जो है नौ दशमलव आठ वन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हो तो गेंद जो है कितनी ऊंचाई तक फेंकी जा सकती है, ठीक है। तो देखिए हर जगह यानी कि हर जगह यानी कि या कानपुर गेंद फेंकते हैं या आप जो है कि मेरठ में फेंकते हैं तो उसका जो वेग होगा समान होगा, यानी कि वेग आपका दोनों का नियत रहता है, ठीक है। यहाँ पर वेग जो है दोनों का क्या होगा, नियत होगा, भले ही गुरुत्वीय त्वरण अलग अलग है। जब वेग नियत रहता है तो उसके लिए बनता है H two upon H one बनता है, ठीक है, is equal to G one upon क्या, जी वन अपान क्या, जी टू, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका गुरुत्वीय त्वरण, यहाँ पर हम लोग एच वन फाइंड करना है तो H sorry H two find करना है तो एच टू अपान हो जाएगा एच वन का मान कितना है बीस मीटर है, जी वन, जी वन आपका कितना है नौ दशमलव आठ बटा में क्या नौ दशमलव आठ एक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपका हो जाएगा क्या एच टू बराबर आपका हो जाएगा, इससे यदि मल्टीप्लाई कराते हैं तो आपका हो जाएगा क्या एक सौ छियानवे हो जाएगा, कितना एक सौ छियानवे, मल्टीप्लाई आप करके देख सकते हैं बीस से नौ दशमलव यदि आठ में गुणा करते हैं तो देखिए आठ दूनी के सोलह को छह हासिल एक, नौ दूनी अठारह क्या उन्नीस, यानी कि एक सौ छियानवे, और जीरो एक बढ़ेगा तो पॉइंट एक अंक पे कटेगा तो जीरो हट जाएगा, यहाँ से बटा में हो जाएगा नौ दशमलव आठ एक, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से तो एच वन बराबर हो जाएगा। यदि हम लोग इसको डिवाइड नौ दशमलव आठ एक से यदि डिवाइड करते हैं तो आपका हो जाएगा नौ, यानी कि उन्नीस दशमलव नौ सात नौ। ठीक है, यहाँ पर आप जो है कि सौ से जो है कि ऊपर नीचे मल्टीप्लाई भी करके आप लोग डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो सौ से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा उन्नीस, यानी एक सौ छियानवे पर दो जीरो बढ़ेगा, इसमें पॉइंट हट जाएगा, यानी कि एक सौ कितना, नौ सौ कितना हो जाएगा, इक्यासी। आ इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो आपका हो जाएगा उन्नीस पॉइंट नौ सात नौ। ठीक है, उन्नीस दशमलव नौ सात नौ। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से एच ये टू है, एच टू बराबर हाइट हो जाएगी उन्नीस दशमलव, पॉइंट के यदि दो अंक पे लेते हैं हम लोग मान, तो तीसरा अंक यदि पाँच हो या पाँच से अधिक हो, हो तो दूसरे अंक में जो है कि एक अंक जुड़ जाता है। तो ये पाँच से अधिक है, नौ है, तो इसमें एक अंक जुड़ जाएगा, आपका हो जाएगा उन्नीस दशमलव आपका हो जाएगा नौ आठ, यानी कि इतना मीटर। यानी कि जो है मेरठ में जो है, मे सॉरी कानपुर में जो है कि अधिकतम ऊंचाई कितनी होगी, नौ, सॉरी उन्नीस दशमलव आठ, नौ आठ मीटर। ठीक है, यानी इतनी ऊंचाई तक जो है कि कानपुर में गेंद आपकी फेंकी जा सकती है। कब? जब वेग दोनों का नियत हो तब। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, जो है कि ऑप्शन नंबर आपका, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है, ए आपका करेक्ट है। क्लियर है, चलिए देखते हैं जो है कि प्रश्न नंबर पंद्रह। तो प्रश्न नंबर जो है कि पंद्रह देखेंगे आप लोग। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह कहता है कि एक पिंड सौ मीटर प्रति सेकेंड के वेग से ऊर्ध्वाधर फेंका जाता है। ऊर्ध्वाधर माने होता है सीधा ऊपर की तरफ, ठीक है। गति प्रारंभ करने वाले बिंदु पर लौटने का समय होगा। एक कोई पिंड है, मान लीजिए पृथ्वी तल है, पृथ्वी तल से किसी पिंड को फेंका जा रहा है, ठीक है, किसी पिंड से जो है पृथ्वी, पृथ्वी तल से किसी पिंड को क्या किया जा रहा है, जब फेंका जा रहा है, तो फेंकने में कह रहा है कि जब फेंका जा रहा है ऊर्ध्वाधर यानी कि ऊपर जो है कि ऊपर की तरफ जब फेंका जाता है, ऊर्ध्वाधर माने होता है सीधा यानी कि ऊपर की तरफ, तो कह रहा है कि गेंद जो है दस यानी कि पिंड जो है सौ मीटर प्रति सेकेंड के वेग से ऊर्ध्वाधर फेंका जाता है, यानी कि यू प्रारंभिक वेग है इसका कितना, सौ मीटर प्रति सेकेंड। तो यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड्स, हम लोग ऊपर की तरफ गेंद फेंकते हैं तो धीरे धीरे उसका वेग कम होता है, यानी कि जो गुरुत्वीय त्वरण होगा वो हम माइनस में होने लगता है। गुरुत्वीय त्वरण क्या कम होता है, तो जी का मान किसमें, माइनस में होता है। और यहाँ पर अंतिम वेग जो भी होगा क्या हो जाएगा, जीरो होगा, तभी वहां से पिंड जो है पुनः नीचे की तरफ आएगा। तो कह रहा है कि पुनः जहां से फेंका जाता है यदि वहीं पर पिंड आता है तो कुल समय आपका कितना लगेगा, तो जाने में समय जितना लगेगा उसका जो है कि फिर आने में उतना ही समय लगेगा कि नहीं लगेगा, तो जाने में और आने में समय दुगुना आपका लगेगा। यदि जाने का समय यदि हम लोग निकाल लें तो आसानी से उसका दुगुना करते हैं तो आपका दोनों का जो है कि समय फाइंड हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि फिर जो है कि जहाँ से यह फेंका जाता है पुनः वो यदि उसी स्थान पर आता है तो उसका समय कितना लगेगा। चलिए, एक पिंड 100 मीटर प्रति सेकंड के वेग से ऊर्ध्वाधर फेंका जाता है तो प्रारंभिक वेग u बराबर कितना है, 100 मीटर प्रति सेकंड है। भी अंतिम वेग आपका कितना हो जाएगा, जीरो होगा कि नहीं होगा, पिंड जाकर रुकेगा ऊपर। अब यहाँ से गुरुत्वीय त्वरण जो g है इसका मान किसमें होगा, माइनस में होगा, क्योंकि धीरे धीरे गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा, कम होगा तो माइनस में होगा। अब देखिए कह रहे कि समय कितना होगा, आपसे पूछ रहा है क्या समय, तो पृथ्वी का गुरुत्वीय जो त्वरण होता है आपका मान जो होगा कितना, दस, कितना दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर इतना ले सकते हैं, या हम लोग ले सकते हैं नौ दशमलव आठ भी, कितना नौ दशमलव आठ रहने दीजिए, ठीक है ना। अब देखिए नौ दशमलव आठ ले लिए हम लोग, तो यहाँ से हम लोग निकालना है क्या समय, यानी कि टोटल आने और जाने में टोटल समय आपका कितना लगा, यही आपको फाइंड करना है। हम जानते हैं कि v बराबर होता है u plus A T. देखिए ए टी होता है यदि पृथ्वी तल से ऊपर की तरफ फेंका जाता है तो यहाँ पर ए जो है वही g का काम करता है, और ऊपर जब फेंका जाता है तो धीरे धीरे गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है, घटने लगता है, तो यहाँ पर क्या लगेगा माइनस, यानी कि यह बनेगा v बराबर u minus क्या जी टी। यहाँ पर अंतिम वेग v का मान जीरो हो जाएगा, u प्रारंभिक वेग कितना है सौ है, और माइनस गुरुत्वीय त्वरण g का मान कितना है नौ दशमलव आठ, और टाइम आपसे पूछ रहा है, ये माइनस में है इधर कर दीजिए तो यह हो जाएगा नौ दशमलव आठ टी, यह हो जाएगा कितना सौ, यह टाइम जो हो जाएगा आपका सौ बटा में नौ दशमलव आठ, ठीक है। और यदि हम लोग इसको डिवाइड करते हैं तो आपका मिलेगा कितना, यहाँ से जो है कि दस से ऊपर नीचे जो है गुणा भी कर सकते हैं, दस से ऊपर गुणा दस से नीचे, पॉइंट हटाने के लिए, तो यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा एक हज़ार हो जाएगा, अब बटा में ये कितना हो जाएगा आपका अंठानवे, ठीक है। अब यदि हम लोग अंठानवे से एक हज़ार को डिवाइड करते हैं तो आपका हो जाएगा दस दशमलव दो सेकेंड। ये जो टोटल टाइम है पिंड जहां तक यह पहुंचता है वहां तक का ये समय है, यानी कि जाने में समय आपका कितना ले रहा है दस दशमलव दो सेकेंड, और आने में भी तो इतना समय लेगा, तो आने में और जाने में कुल समय कितना हो जाएगा आपका, कुल समय आपका हो जाएगा, यानी कि दुगुना होगा कि नहीं होगा, दो गुणे कितना हो जाएगा टी होगा, यानी कि दो गुणे आपका हो जाएगा दस दशमलव दो बराबर हो जाएगा दो दूनी के चार हो जाएगा, दो शून्य शून्य दो एकम दो, यानी कि आपका हो जाएगा बीस दशमलव चार सेकेंड। ये टोटल जो पिंड है जाने और आने में समय कितना लगेगा आपका पिंड का, बीस दशमलव जो है कि चार, बीस दशमलव चार सेकेंड आपका टोटल जो है कि आने और जाने में समय लगेगा। तो देखते हैं ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, बीस दशमलव चार सेकेंड, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। यानी कि पहले वाले बिंदु पर आने के लिए जो है कि पिंड को टोटल जो है कि आपका बीस दशमलव चार सेकेंड का समय लगेगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो है कि बी आपका करेक्ट है, ठीक है। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह। तो प्रश्न नंबर सोलह में आपको कुछ नहीं करना है, बस आप जो है कि पिछले जो है वीडियो में जो पढ़े हैं आपको वही याद रखना है और सेम प्रोसेस आपका वही चलेगा, ठीक है। चलिए आपका यदि फार्मूला याद हो तो लगाने में जो है कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। चलिए यहाँ से प्रश्न नंबर सोलह है, एक वस्तु विराम से कुछ दूरी चलकर रुक जाती है, वस्तु के प्रारंभिक तथा अंतिम वेगों का अंतर होगा। ऑप्शन दिया है शून्य होगा, आप लोग याद रखेंगे, बी आपका अनंत होगा, सी एक होगा, डी आपका दिया है इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा, इनमें से सॉरी ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा शून्य। आपका जो है कह रहा है कि अंतिम वेग वेगों का अंतर जो है कितना होगा, शून्य होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। और इसके बाद प्रश्न नंबर जो है कि सत्रह क्या कह रहा है देखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह में देखिएगा, प्रश्न नंबर सत्रह कह रहा है किसी 200 मीटर ऊंची यानी कि हाइट जो है, सॉरी मैं प्रश्न पहले पढ़ देता हूं, किसी 200 मीटर ऊंची मीनार की चोटी से पत्थर को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर 20 मीटर प्रति सेकेंड की चाल से प्रक्षेपित करने पर पृथ्वी से टकराते समय उसकी चाल होगी, ठीक है। यदि 20 मीटर प्रति सेकेंड के वेग से यदि ऊपर की तरफ फेंका जाता है तो वही यदि पिंड जो है पृथ्वी पर यदि आता है तो उसकी जो चाल है उसकी चाल कितनी होगी, यानी कि आपसे अंतिम चाल पूछ रहा है कि अंतिम चाल जो है कितनी होगी, ठीक है फ्रेंड। देखिए इसमें कह रहा है कि मीनार की, देखिए इसमें कह रहा है कि कुछ ऊंचाई से जो है कि जो है कि यहाँ से 200 मीटर क्या है ऊंची एक क्या है मीनार है ना। अब देखिए 200 ऊंची मीनार दे रहा है, इसकी चोटी से पत्थर को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर, यदि ऊपर की तो ओर फेंक दिया जाता है, ठीक है, और 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से ऊपर की ओर यदि फेंका जाता है तो इसकी चाल 20 मीटर प्रति क्या है सेकंड है, ठीक है, इतने मीटर ऊंचाई से फेंका जा रहा है। अब देखिए कह रहा है कि चाल से प्रक्षेपित पृथ्वी से टकरा, अब यदि पृथ्वी से वह टकराता है तो उस समय जो है कि उसकी जो चाल है अंतिम चाल कितनी होगी। चलिए तो अब तो देखिएगा यदि पृथ्वी की तरफ जाता है तो गुरुत्वीय त्वरण का मान धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ने लगेगा, ठीक है। देखिए हाइट आपकी कितनी है फ्रेंड्स, हाइट आपकी है 200 मीटर की, कितने मीटर की, 200 मीटर की है ना, ठीक है। अब ऊपर के लिए जब ऊपर जाता है तो यू वेग कितना है, 20 मीटर प्रति सेकेंड है, लेकिन जब नीचे आएगा तो नीचे आएगा तो वही जो यू है आपका हो जाएगा क्या, माइनस बीस मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप लोग। तो इसके बाद अब जी जो होगा, जी किसमें होगा, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान प्लस में होगा, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ से आपका फॉर्मूला होता है we square बराबर होता है U square plus two G H होता है, क्योंकि हाइट इसमें दिया गया है। तो v यानी कि we square आपको निकालना है, u का मान कितना है, माइनस बीस है, किसके लिए हो रहा है, नीचे आने के लिए हो रहा है ना, तो नीचे आता है उस समय की बात हो रही है, तो माइनस बीस में लेंगे आप, प्लस टू गुणे गुरुत्वीय त्वरण जी का मान दस लेंगे, और यहाँ पर आपका हाइट जो है कितना हो जाएगी, 200 मीटर। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देखेंगे यदि माइनस बीस का स्क्वायर करते हैं तो कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, प्लस इसका करेंगे दो दूनी के चार, और चार से यदि हम लोग इसमें जो है कि मल्टीप्लाई करते हैं तो दो दूनी के चार सौ हुआ, और चार सौ से दस में करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार हज़ार। और यहाँ से हम लोग यदि घटा देते हैं तो चार हज़ार में से यदि चार सौ घटाते हैं तो कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ होगा कि नहीं होगा, छत्तीस सौ हो जाएगा। तो we square बराबर छत्तीस सौ हो गया, तो भी बराबर हो जाएगा अंडर रूट में छत्तीस सौ, यानी कि बराबर हो जाएगा कितना, साठ मीटर प्रति सेकेंड। यानी कि जो अंतिम वेग है, अंतिम वेग जो है उसका हो जाएगा साठ मीटर प्रति सेकेंड का। तो आपसे पूछ रहा था कि टकराते समय जो है इसकी चाल कितनी होगी, पृथ्वी जब तक, पृथ्वी पर जब टकराता है तो उस समय जो है कि इसकी चाल कितनी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए तो यहाँ पर हो गया साठ मीटर प्रति सेकेंड, जो कि आपका ऑप्शन नंबर क्या है, ए आपका ऑप्शन करेक्ट है। और ये आप सोच रहे होंगे कि कभी-कभी क्यों आप जो है गुरुत्वीय त्वरण जी का मान दस ले रहे हैं, कभी-कभी क्यों जो है कि 9.8 ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखें जब ऊपर की तरफ हम लोग फेंकेंगे तो अधिकांश तौर से 9.8 हम लोग लेंगे, और यदि नीचे की तरफ जाता है तो गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ने लगता है, तो वहां पर हम लोग लेंगे क्या, 10 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, गुरुत्वीय त्वरण का मान मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है, यहाँ पर मीटर प्रति सेकेंड क्या स्क्वायर। क्लियर है, ये समझ में आया? चलिए वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि 18 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। प्रश्न नंबर 18 है, एक गतिमान पिंड समय के वर्ग के अनुक्रमानुपात अनुक्रमानुपाती में दूरियां तय कर रहा है, पिंड का त्वरण पहला दिया गया है बढ़ रहा है, दूसरा दिया है घट रहा है, शून्य है, डी दिया है नियत रहता है। तो आप लोग याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। आपका क्या होता है, नियत रहता है, नहीं बढ़ता है नहीं घटता है, यानी कि आपका जो हमेशा है त्वरण आपका क्या होगा, नियत रहेगा, नहीं बढ़ेगा नहीं घटेगा। ठीक है, चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर अब 19। प्रश्न नंबर 19 आप लोग देखेंगे। प्रश्न नंबर 19 है कि एक कार दो स्थानों के बीच की दूरी, बीच की आधी दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा शेष दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करती है तो कार की औसत चाल किलोमीटर प्रति घंटा में होगी। ऑप्शन भी आपका दिया गया है। तो फ्रेंड्स हम लोग पता है कि औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा में कुल समय, यानी कुल दूरी तय करने में कुल जो है कि समय आपका कितना लगा है वही आपको फाइंड करना है, यानी कि औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी चाहिए अब बटा में कुल समय। देखिए दो स्थान मान लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक है, यह ए है और ये क्या है, बी है। अब कह रहे हैं कि आधी दूरी मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, ये आपकी क्या है, आधी दूरी। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी यदि मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी टोटल कितना है, यस मीटर की है। कितना मीटर की, यदि यस मीटर की या एक्स किलोमीटर भी आप लोग मान सकते हैं, ठीक है, यस मीटर या एक्स किलोमीटर भी ले सकते हैं। तो मान लेते हैं आपका क्या है, यक्स किलोमीटर है, ठीक है। ए से बी तक की कुल दूरी कितनी है, एक्स किलोमीटर है। और कह रहे हैं कि आधी दूरी जो है यानी कि ए से बी, यानी कि मान लेते हैं इसका मध्य बिंदु है ए बी और ये मध्य बिंदु क्या है, सी। तो ए से सी की आधी ये दूरी हो गई, यानी ए से बी की आधी दूरी क्या है, ए सी है, और दूसरा क्या है, सी बी है। तो आधी दूरी जो कह रहा है कि तय कर रहा है किस घंटे की चाल से, 40 किलोमीटर प्रति घंटा, 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो आधी दूरी तो यक्स हो गया, और आधी दूरी करेगा तो यक्स बटा में क्या, दो, आधा होगा कि नहीं होगा, यक्स बटा में दो हो जाएगा। और सी से जब बी तक चला है तो यह यक्स बटा में दो, आधी दूरी ये जो है आपका हो गया कितने से, 60 किलोमीटर, यानी कि चल रहा है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ठीक है। तो पूछ रहा है कि आपकी जो है कि औसत चाल कितनी है। चलिए तो औसत चाल निकालने के लिए पहले हम लोग को क्या चाहिए, औसत चाल बराबर होता है कुल दूरी बटा में क्या, कुल समय। तो कुल दूरी एस है और कुल समय हम लोग को पता नहीं है, तो समय पहले निकालेंगे। तो समय देखिए, समय कहां से, ए से सी, ठीक है, ए से सी तक लगा समय, ठीक है, या लिख सकते हैं ए से सी तक दूरी तय करने में लगा समय, या ऐसे लिख सकते हैं कि आधी दूरी यानी पहली आधी दूरी तय करने में लगा समय, ठीक है, ऐसे भी आप लोग लिख सकते हैं। लगा समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा में क्या, चाल, यानी कि समय बराबर देखिए चाल बराबर आपका होता है फार्मूला दूरी बटा में क्या, समय होता है। ये चाल यदि फाइंड करनी हो तब, यदि समय फाइंड करना हो तो समय बराबर होता है क्या, दूरी बटा में चाल होता है, ठीक है। और यदि दूरी फाइंड करना हो तो हम लोग गति में पढ़े हैं ना, दूरी बराबर हो जाएगा, दूरी गुणे हो जाएगा, दूरी गुणे क्या, सॉरी, दूरी बराबर हो जाएगा चाल गुणे क्या, समय।
ठीक है, तो हम लोग को समय निकालना है, तो समय बराबर होगा दूरी बटा में क्या, चाल। तो ए से सी की दूरी कितनी है, यक्स बटा में टू है, और चाल कितनी है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो चार दूनी के आठ, यानी कि यक्स बटा में हो जाए कितना, अस्सी, ठीक है, घंटा, घंटे में है ना, किलोमीटर प्रति घंटा, घंटे में लेना है, तो यक्स बटा में अस्सी घंटा हो गया। अब देखिए फिर कह रहा है सी से कहाँ तक, बी तक लगा समय, यानी कि आधा ना, यहाँ पर लिख लीजिएगा भाई आधा, ठीक है, आधा ए से सी, ए से सी तक की दूरी तय करने में लगा समय, तो आपका हो जाएगा कुल दूरी आपकी कितनी, एक्स बटा में टू उसका भी है, दूरी बटा में समय चाहिए तो समय, सॉरी समय बराबर दूरी बटा में चाल चाहिए तो चाल कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा है ना, यहाँ से हो जाएगा छह दूनी के बारह, एक्स बटा में कितना हो जाएगा एक सौ बीस घंटा, ठीक है। यानी कि ए से सी के, ए से बी की जो दूरी तय किया है, आपका समय लिया है एक्स बटा में एक सौ बीस घंटा, और जो है ए से सी की दूरी जो तय किया है एक्स बटा में आठ घंटा, तो कुल समय कितना लगा फ्रेंड्स, कुल समय बराबर हो जाएगा एक्स बटा में क्या अस्सी प्लस एक्स बटा में क्या एक सौ बीस। नहीं है तो आप लोग औसत चाल पर डायरेक्ट जो है फार्मूला रख करके भी हल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस होगा कि नहीं होगा, और यह आठ, आठ तरीके चौबीस होगा, यानी कि तीन एक्स हो जाएगा, आप प्लस एक सौ बीस से इसमें जीरो जीरो कट जाएगा, बारह दूनी के चौबीस यानी दो एक्स बराबर हो जाएगा कितना फ्रेंड्स, पाँच एक्स बटा में क्या दो सौ चालीस, यानी कि इतना क्या घंटा, यानी कि इतना घंटा जो है आपका टोटल लगा है, ठीक है। तो यहाँ से नहीं है तो हम लोग डिवाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। डिवाइड करेंगे तो चलिए हम लोग वहाँ पे डिवाइड करें औसत चाल के लिए, तो आपका होता है औसत चाल, औसत चाल बराबर कुल दूरी, कुल दूरी कितना है फ्रेंड्स, एक्स है, बटा में कुल समय कितना लगा है पाँच एक्स बटा में दो सौ चालीस, तो एक्स एक्स कट गया कि नहीं कट गया, दो सौ चालीस ऊपर चला जाएगा, दो सौ चालीस बटा में कितना पाँच, ठीक है, और पाँच से कटा दीजिए तो पाँच यहाँ से पाँच से कटा देंगे तो पाँच चौक को आपको कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा, और पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि इतना किलोमीटर प्रति क्या घंटा, यानी कि अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल होगी, ठीक है। औसत चाल जो है कितना हो जाएगा अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन जो है कि अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है फ्रेंड्स, तो आप लोग याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं प्रश्न नंबर जो है कि बीस की तरफ। ये आपका प्रश्न नंबर उन्नीस था, उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। प्रश्न नंबर बीस देखते हैं, तो प्रश्न नंबर बीस कह रहा है कि यदि एक वस्तु विराम से गिरती है आ, गिरती है तो वस्तु द्वारा टू एच यानी कि दुगुनी दूरी गिरने में प्राप्त वेग है, यानी कि टू एच यदि दूरी गिरने में जो है प्राप्त वेग आपका कितना होगा वही आपको फाइंड करना है। तो बस कुछ नहीं करना है, हम लोग जानते हैं कि जब विराम अवस्था से कोई भी वस्तु चलती है तो उसका प्रारंभिक वेग जो होता है कितना होता है, जीरो होता है ना। चलिए तो कह रहा है कि यदि एक वस्तु विराम अवस्था से गिरती है तो विराम अवस्था से गिरेगी तो यू बराबर कितना होगा, जीरो होगा। तो वस्तु द्वारा टू एच दूरी गिरने में यानी कि हाइट जो है कितना है, टू एच आपका है, ठीक है। अब देखिए गिरने में प्राप्त वेग आपका अंतिम वेग कह रहा है कि अंतिम वेग कितना प्राप्त होगा। तो हम लोग जानते हैं कि we square बराबर होता है U square plus two G H. तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखेंगे यहाँ पर प्लस हम लोग लगाएंगे या माइनस, ये जो हम प्लस लगाए हैं यहाँ पर प्लस रहेगा या माइनस रहेगा। जब ऊपर से पिंड गिरता है तो धीरे धीरे गुरुत्वीय त्वरण जो है कि बढ़ता जाता है, यानी कि उसका मान जो है गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है होता है क्या होता है, बढ़ने लगता है, जो जिस जिसकी वजह से जो है कि पिंड रफ्तार गति से नीचे की तरफ गिरता है। यदि उसी को ऊपर की तरफ फेंकते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण का जो मान होता है घटने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब नीचे की तरफ गिरेगा तो प्लस होगा, यदि ऊपर की तरफ पिंड को फेंका जाता है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर है। चलिए तो we square बराबर हो जाएगा, यू का मान जीरो रखेंगे तो हट जाएगा दो जी और गुणे एच का मान कितना है, टू एच है। तो यहाँ से we square बराबर हो जाएगा फ्रेंड्स, हाँ we square बराबर हो जाएगा दो दूनी के चार जी एच, ठीक है। स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ से हो जाएगा भी बराबर हो जाएगा अंडर रूट में चार जी एच। तो भी बराबर हो जाएगा चार का वर्गमूल, करने में है तो वर्गमूल लेंगे तो चार का वर्गमूल कितना होगा दो, अंडर रूट क्या हो जाएगा जी एच, यानी कि भी यानी कि जो दुगुना यानी कि टू एच यदि दूरी से गिरता है, टू एच दूरी गिरने में प्राप्त जो वेग होगा आपका होगा अंडर यानी two under root two under root G H, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी फ्रेंड आपका करेक्ट है। आप लोग याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी, यानी किस तरह से जो एक सोल्यूशन किया गया है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर यदि वेग देता तो वेग का मान जो है कि आसानी से रखकर हम लोग फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस की तरफ। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या है आप लोग देखेंगे। चलिए प्रश्न नंबर हम लोग इक्कीस देखते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस की तरफ।